Hello guys, welcome back my YouTube channel. So आज का जो हमारा टॉपिक है वो है entrepreneurship development, last unit, unit fifth, entrepreneur and law, जहाँ पे हम देखेंगे कि Entrepreneur and Law में क्या डिफरेंसेस है और इनका जो डेफिनेशन है, मीनिंग है, वो क्या-क्या है, वो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। पहले की चार वीडियो में हम जो चार यूनिट्स हैं हमारी Entrepreneurship Development की, उनकी लॉन्ग वीडियो भी हम चैनल पे अपलोड कर चुके हैं एंड शॉर्ट वीडियो भी अपलोड कर चुके हैं। जो भी हमारी फोर वीडियो है Entrepreneurship Development की, फर्स्ट सेकंड फोर्थ चैप्टर की, sorry first second third fourth chapter की, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे दूंगी, वहाँ से आप जाके चेक कर सकते हो एंड देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। जो हमारा आज का टॉपिक है वो है Entrepreneur and Law। आपको पहले की वीडियो देखनी पड़ेगी क्योंकि अगर आप पहले की चार वीडियो आपने नहीं देखी, चार यूनिट आपने नहीं देखे, तो आप इस वीडियो से सही से रिलेट नहीं कर पाएंगे। जो कॉमर्स स्टूडेंट हैं वो तो शायद रिलेट कर भी ले काफ़ी हद तक, लेकिन जो टेक्निकल बैकग्राउंड से है वो इस वीडियो से, इस चैप्टर से रिलेट नहीं कर पाए, नहीं कर पाएंगे। तो मैं मेक श्योर करूँगी आपको कि आप उन वीडियो को डेफिनेटली देखें एंड उन वीडियो को आप देख के मुझे ये भी बता सकते हो कि मैंने क्या उन वीडियो में मिस आउट करा है, क्या आपको और क्वेश्चन चाहिए, कौन सा टॉपिक चाहिए, then मैं उससे रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो जो है वो प्रिपेयर करूँगी। बिजनेस ओनरशिप, ओनरशिप क्या होते हैं, ओनर क्या होते हैं, मालिक, जो भी बिजनेस के मालिक होते हैं, that is owner. A business is run by one person that only known as sole enterprise. एक जो भी बिजनेस होता है उसको रन करने वाला सिर्फ एक पर्सन होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, सोल एंटरप्राइज। सोल एंटरप्राइज को हिंदी में बोलते हैं एकल व्यवसाय। जैसे होता है, जैसे ज्वाइंट फैमिली होती है ना, उसको हम बोलते हैं संयुक्त हिंदू परिवार, तो सोल एंटरप्राइज को हम बोलते हैं एकल व्यवसाय, जहाँ पे एक वन पर्सन जो है वो पूरे बिजनेस को रन करता है, that is sole enterprise. तो बिजनेस ओनरशिप जो होती है उसमें बहुत सारे लोग होते हैं, लेकिन वन पर्सन जो है उसको रन करता है, वन उसमें एम्प्लॉयज पर्सन बहुत ज़्यादा होते हैं। Uh, कितने पर्सन एक बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, कितने उनके डिसीजंस लेते हैं, कितने उनकी मैनेजमेंट करते हैं, ये सारे के सारे जो है टॉपिक्स है, पॉइंट्स हैं, हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। एंड साथ ही इसमें जो भी इसको रूल होते हैं इनको अप्लाई होने में, वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे।
कि किस लॉ के अकॉर्डिंग हमें इस बिजनेस को रन करना होता है, वो सारे लॉ जो है हम इसमें स्टडी करेंगे। The business is run by individual person और हैविंग द पार्टनरशिप। ये जो बिजनेस है वो एक इंडिविजुअल पर्सन के थ्रू भी हो सकता है, एक वन पर्सन के थ्रू भी हो सकता है और हैविंग द पार्टनरशिप और एक पार्टनरशिप के थ्रू भी हो सकता है। तो अब हम देखेंगे कि ऑब्जेक्टिव्स क्या हो सकते हैं, means the objectives of business plan. Monitoring the, uh, position after applying the plan. एक ऑब्जेक्टिव इसका ये होता है कि इवेलुएट करा जाता है जब हम बिजनेस को सेटअप कर लेते हैं, हमारा वर्क कल्चर, वर्क कल्चर कैसा होगा या आउटकम कैसी होगी वो हम इसमें देखेंगे। तो अब हमारे पास आता है various form of business ownership. जो बिजनेस ओनरशिप है हमारे पास उसकी भी वेरियस फॉर्म्स है, जो कि अब हम देखेंगे कि कौन-कौन सी वेरियस फॉर्म्स है बिजनेस में। फर्स्ट होता है sole proprietorship, second is partnership firm, third is joint stock company, fourth one is जो हमने अभी आपको बताया joint Hindu family, and last one is cooperative organisation. Sole proprietorship, sole proprietorship जैसे हमने देखा सोल एंटरप्राइज, जहाँ पे एक अकेला पर्सन किसी बिजनेस को रन करता है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को स्टार्ट करता है या अपना बिजनेस स्टार्ट करता है, that is sole enterprise. Second हमारे पास आता है पार्टनरशिप फर्म। पार्टनरशिप क्या फर्म क्या होती है, जहाँ पे अकेला पर्सन जो है वो बिजनेस स्टार्ट नहीं करता है, जहाँ पे दो से ज़्यादा पर्सन जो है बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, that is partnership fund, वो जो है वो पार्टनरशिप फंड में आएगा। Third one is joint stock company. Fourth one है हमारे पास ज्वाइंट हिंदू फैमिली फर्म। जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा ज्वाइंट हिंदू फैमिली फर्म, जहाँ पे एक ज्वाइंट फैमिली जो है वो बिजनेस करती है, जहाँ पे लाइक हम, अ, किसी के दादा हैं, उन्होंने कोई लकड़ी का बिजनेस चलाया हुआ है, ठीक है, that is carpenter. तो पहले उनके वो ग्रैंडफादर ने वो बिजनेस जो है वो संभाला, देन उनके बाद उनके फादर जो है उसके ओनर बने, देन उसके बाद आप उसके ओनर बनोगे, that is joint Hindu family. What is joint Hindu family firm, what is joint Hindu family business, या फिर what is joint Hindu family. तो ये क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम्स में मैक्सिमम टाइम्स पूछा जाता है, चाहे आप बीकॉम कर रहे हो तो भी आपसे फर्स्ट या सेकंड सेम में पूछा जाएगा। और इफ़ अगर आप इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो तो, तो कॉमर्स में डेफिनेटली अकाउंट्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, अकाउंट्स में या फिर बिजनेस लॉ में ये क्वेश्चन जो है वो पूछा जाएगा, मैक्सिमम बिजनेस लॉ में पूछा जाता है। तो ये क्वेश्चन आता है कि what is joint Hindu family, joint Hindu family जो है वो बिजनेस कैसे करते हैं, ये क्या होता है और इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, जिसमें आप ये बताओगे कि हाँ ये कैसे जो है इसको हम लागू करते हैं, कैसे इसको स्टार्ट करते हैं, ये चीज़ें आप इसमें बताओगे। तो जॉइंट हिंदू फैमिली में क्या होता है कि उसमें क्या, अ, होता है कि ये पीढ़ी दर पीढ़ी जो है वो चलता है कि लाइक पहले दादा कर रहे हैं, फिर आपके फादर, फिर यू, फिर एंड आपके जो बच्चे हैं फिर आगे उस बिजनेस को कंटिन्यू करेंगे। तो वो है हमारा joint Hindu family business. Last है हमारे पास कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन। कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है? कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन मतलब जहाँ पे जो है वो ऑर्गेनाइजेशन कोऑपरेटिव्स होते हैं, बहुत से दो तीन ऑर्गेनाइजेशन जो है वो कोऑपरेट करते हैं, that is cooperative organisation. Then अब हम जो है वो ज्वाइंट स्टॉक कंपनी और joint stock company and joint Hindu family, इसको हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे कि जॉइंट स्टॉक कंपनी जेएससी हमारे पास क्या होता है, ये इसके एग्जाम्पल क्या है, एंड उसके बाद हम डिस्कस करेंगे ज्वाइंट हिंदू फैमिली फर्म और बिजनेस। जे एच डबल एफ क्या होता है, ज्वाइंट हिंदू फैमिली फर्म क्या होता है, वो अब हम डिस्कस करेंगे। दो टॉपिक जो कि हमारे मेन टॉपिक है इन सब में। जो various form of business ownership है उनमें दो हमारे पास जो है वो मेन है, वो है joint stock company and joint Hindu family business, जिससे मैक्सिमम जो है क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो ज्वाइंट स्टॉक कंपनी क्या है हमारे पास? It is a type of business organisation where the ownership of a company is divided into share and the share holders had limited liability. Joint stock समझ रहे होंगे आप, जहाँ पे शेयर्स होल्डर होते हैं, तो वो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे, जहाँ पे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में company is divided into, into share, share divide किए जाते हैं किसमें, एंड द शेयर होल्डर्स में एंड लिमिटेड लाइबिलिटीज में। तो वही है ज्वाइंट स्टॉक कंपनी जहाँ पे जो है वो शेयर्स होते हैं, शेयर्स होल्डर होते हैं, लिमिटेड लाइबिलिटी होती है, जो कि जो जब मिला के कंपनी को एस्टैब्लिश करते हैं वो होता है ज्वाइंट स्टॉक कंपनी। जैसे फॉर एग्जांपल हम एग्जांपल लेते हैं ज्वाइंट, ज्वाइंट स्टॉक कंपनी का, Tata iron and steel corporation सुना होगा आपने, सेकंड वन है हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड सुना होगा आपने, एंड लास्ट वन है Reliance Industries Limited. That is the example of joint stock company.
रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड जो कि सबसे फेमस है अंबानी जी की, जिस, जो आपने मैक्सिमम सुना होगा, तो इन सब कम, ये सब कंपनी ज्वाइंट स्टॉक कंपनी के एग्जाम्पल्स हैं, जो कि शेयर, जिसमें शेयर्स होते हैं, शेयर होल्डर्स होते हैं, वो सब मिल के जो है वो बिजनेस स्टार्ट करते हैं, बिजनेस ग्रो करते हैं। तो ये था हमारे पास joint stock company. Then next है हमारे पास private company must have at least two person. जो भी प्राइवेट कंपनी होती है उसमें एटलीस्ट टू पर्सन जो है वो होने चाहिए। Public limited company must have at least seven people to it get registered. और जो भी एक पब्लिक कंपनी होती है उसमें एटलीस्ट सेवन पीपल जो है वो रजिस्टर होने ही चाहिए। जबकि हमारी प्राइवेट कंपनी में दो पर्सन जो है वो रजिस्टर हो गए तो वो उसको हम स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन पब्लिक कंपनी में ये रूल है कि उसमें एटलीस्ट जो है वो सेवन पर्सन रजिस्टर जो है वो होने चाहिए। प्राइवेट कंपनी में ये होगा कि जब तक दो पर्सन जो है वो नहीं होंगे उस प्राइवेट कंपनी का रजिस्ट्रेशन जो है वो नहीं होगा। देन आगे हमारे पास ज्वाइंट हिंदू फैमिली फर्म, जो हमने पहले भी डिस्कस कर लिया, थोड़ा और हम इसको डिस्कस करेंगे। एंड देन आपको कॉपी करना तो आता ही है। फिर आप जैसे आपको अगर हाफ पैराग्राफ भी पता होगा, इसका आधा भी पता होगा कि ज्वाइंट हिंदू फैमिली क्या है। वैसे तो ये बहुत इजी है, आपको पता ही होगा, जितना मैंने बताया उससे आपको पता चल गया होगा कि इसमें क्या होता है, बट फिर भी अब हम थोड़ा सा इसमें डिस्कस कर लेते हैं। ज्वाइंट हिंदू फैमिली क्या है? It is a type of business structure that is traditionally found in India. Joint Hindu family business जो है वो इंडिया में बनाया जाता है, इस्टेब्लिश करा जाता है सबसे ज़्यादा इंडिया में, तभी इसमें लिखा हुआ है कि traditionally found in India, known as Hindu undivided family H U F. अब हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली क्या है हमारे पास कि वो फैमिली जो कभी डिवाइड नहीं हुई है। फॉर एग्जाम्पल कि मान लीजिए जो कंपनी 1980 से चल रही है एंड देन वो एक फैमिली बिजनेस है और वैसे ही वो आगे आगे चल रहा है कि पहले ग्रैंडफादर है आपके, then father, then you, then आगे योर, योर सन और डॉटर, तो वो क्या है कि वो है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली एच यू एफ, जो कि अभी तक उसका कोई भी बंटवारा नहीं हुआ है, वो पीढ़ी दर पीढ़ी बिजनेस जो है वो वैसे ही चला जा रहा है। 1956 में जो है ये एक्ट बना था, तो ये है ज्वाइंट हिंदू फैमिली।
वो कंपनी जो कि गवर्न की जाती है, मैनेज की जाती है सिर्फ एक हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के द्वारा। ज्वाइंट हिंदू फैमिली में जो है एक और इसमें रूल है कि जो भी घर का बड़ा सदस्य होता है, लाइक आपके ग्रैंडफादर है, वो उस बिजनेस के, आपके ज्वाइंट हिंदू फैमिली बिजनेस के ओनर है। तो बिजनेस में जो भी जो है वो डिसीजन लिया जाएगा, जो भी आपको चाहे वो मनी से रिलेटेड हो, कैपिटल से रिलेटेड हो या अदर कोई डिसीजन हो, तो वो जो है जो भी उस फैमिली का, उस ज्वाइंट हिंदू फैमिली का जो सबसे बड़ा है, बड़ा पर्सन है, उसके द्वारा ही लिया जाता है, वही उस कंपनी का ओनर जो है वो माना जाता है। तो ये तो हमने पढ़ लिया कि ज्वाइंट हिंदू फैमिली। अब नेक्स्ट हम जानेंगे कि how to form a company, एक कंपनी को हम फॉर्म कैसे कर सकते हैं, एक कंपनी को हम बनाने के लिए क्या क्या कर सकते हैं। कंपनी को बनाने का मतलब है कि डायरेक्टर ऑफ द कंपनी कौन होगा, उसमें रजिस्टर कंपनी नेम क्या होगा, तो ये सब सारी चीज़ें जो है हम स्टेप बाय स्टेप जो है वो डिस्कस करेंगे। फर्स्ट हमारे पास आता है identify the director of company. Identify the director of company. First तो अगर आप कंपनी स्टार्ट कर रहे हो तो जैसे एक ज्वाइंट हिंदू फैमिली है या फिर ज्वाइंट स्टॉक कंपनी है, तो आपको उस कंपनी में पहले ये डिसाइड करने, करना पड़ेगा सभी पीपल्स को बैठ के, जो कि उसके मेन मैनेजर्स हैं उनको बैठ के, कि उनकी कंपनी का डायरेक्टर कौन होगा जो कि कंपनी को, सारी कंपनी को बैलेंस करेगा, जो कि कंपनी के डिसीजन जो है वो सही से ले सके। तो उसके लिए आपको एक माइंडसेट वाला बंदा चाहिए होगा जिसके पास माइंडसेट हो और जो आपकी कंपनी को ग्रो करने में हेल्प कर सके, नए नए आइडियाज जो है वो इम्प्लीमेंटेशन कर सके। तो वो है identify the director of company की। पहले आपको एक डायरेक्टर चाहिए अपनी कंपनी के लिए। सेकंड हमारे पास आता है apply for director identification number, D I N, director identification number है। ये क्वेश्चन जो है वो ऐसे आता है आपको एमसीक्यू में भी आता है या जनरल नॉलेज में भी आता है कि D I N, D I N की फुल फॉर्म क्या है। डी I N की फुल फॉर्म है डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर। तो ये क्या होता है कि जब भी हम कोई बड़ी कंपनी स्टार्ट करते हैं, बड़ा फर्म स्टार्ट करते हैं, तो उसमें हमें एक डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर मिलता है। उसके लिए पहले वो हमें कैसे मिलेगा, उसके लिए पहले हमें अप्लाई करना पड़ेगा डी I N के लिए, डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर के लिए, देन वो हमें फिर मिलेगा। देन थर्ड स्टेप होता है हमारे पास the directors need to have a digital signature. तो एक डिजिटल सिग्नेचर होता है डायरेक्टर के लिए, उसको वो सिग्नेचर लेना होता है थर्ड स्टेप में। एंड फोर्थ वन जो स्टेप है हमारे पास वो है To register a company name आप जो भी कंपनी बना रहे हो, आपने कंपनी बना ली, ठीक है? तो जो भी आप उसका नेम आपने डिसाइड करा है, उसको रजिस्टर करवाना। कंपनी का नेम रजिस्टर करवाना ज़रूरी है, तभी लोगों को पता चलेगा आपकी कंपनी का नाम है, कंपनी कैसी है, आपकी कंपनी में क्या क्या काम होता है, किस चीज़ की प्रोडक्शन होती है कौन कौन सी आपकी सर्विसेज है तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी कंपनी का नाम रखते हो। Then हमारे फोर्थ स्टेप में वही आता है कि आपको अपनी कंपनी का नाम जो है वो रजिस्टर करना है। Then हमारे पास फिफ्थ स्टेप है to incorporate the company. Fifth में हमारे पास ये आता है कि जब हमारी कंपनी बन गई, उसका डायरेक्टर हो गया डीआईएन मिल गया डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर मिल गया डिजिटल सिग्नेचर भी हमें मिल गया, फिर हमने कंपनी का नेम भी रजिस्टर करवा लिया, सब कुछ हो गया। अब उस कंपनी को हमें कॉरपोरेट में लाना है, सोसाइटी में लाना है। तो सोसाइटी में या बड़ी फर्म्स के साथ जो है वो कंपैरिजन में लाना है, काम करना है, तो वो हमारे पास आता है फिफ्थ स्टेप में, लास्ट स्टेप में। Then आगे हमारे पास एक क्वेश्चन आता है। हमने चार वीडियोस जो है पहले बनाई है fourth chapter enterprise entrepreneurship development के बारे में। तो हर यूनिट में हमारे पास एक या दो क्वेश्चन जो है वो आए हैं। वैसे तो मैक्सिमम दो क्वेश्चन आए हैं हर यूनिट में जो भी हमने पढ़ी है कि मेन क्वेश्चन कौन कौन से है। तो वैसे ही इसी यूनिट में हमारे पास क्वेश्चन है what is public enterprise. अगर आपको first four chapter unit sorry entrepreneurship development की अगर uh, आपको वो पढ़नी होगी, स्टडी करनी होगी, तो मैं उनका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ से जो है वो स्टडी कर सकते हो। और अगर आपको लॉन्ग वीडियो नहीं देखनी होगी तो आप मेरी शॉर्ट वीडियो भी देख सकते हो, वहाँ पे मैंने शॉर्ट्स में डाला हुआ है कि हमने इस चैप्टर में ये डिस्कस करा, ये इस चैप्टर में ये डिस्कस करा। Then आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सी वीडियो देखनी है, जो आपको मटेरियल चाहिए उसके अकॉर्डिंग मैंने वीडियो बनाई है या नहीं बनाई है। और इफ़ अगर आपको कोई अनदर टॉपिक के बारे में, अनदर चैप्टर के बारे में, अनदर बुक के बारे में जो है क्वेश्चंस चाहिए होंगे या हमें चैप्टर डिस्कस करना होगा, जैसे कि हम Entrepreneurship Development कर रहे हैं या जैसे हमने मैनेजमेंट Accounting करी है, बिजनेस लॉ की बुक जो है वो डिस्कस करी है, उस तरीके से आपको चाहिए होगा तो भी आप मेरे को जो है वो डिस्क्रिप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, तो मैं उसी के अकॉर्डिंग फिर नेक्स्ट वीडियो जो है बनाऊंगी। तो आते हैं अपने क्वेश्चन पे। क्या है क्वेश्चन, क्या है हमारे पास? क्वेश्चन है हमारे पास what is public enterprise. Public enterprise क्या है? According to the A H Hansen, a public enterprise means government ownership of a business undertaking. अब मैंने आपको एक डेफिनेशन बताई है, अगर आपसे मीनिंग पूछा होगा तो आप मीनिंग ही लिख-, लिखोगे और डेफिनेशन पूछी होगी तो आप ये लिख सकते हो। आप मीनिंग में जो है वो डेफिनेशन इंक्लूड कर सकते हो, लेकिन अगर आपसे ऐसा पूछा गया कि what is the definition of public enterprise, तो आप उसका मीनिंग डिफाइन नहीं कर सकते हो। आपको किसी एक जो है वो राइटर की जो भी उसने डेफिनेशन दी होगी पब्लिक एंटरप्राइज की, या किसी भी, अ, अलग क्वेश्चन है आपको वहाँ पे आपकी डेफिनेशन पूछी गई है, तो डेफिनेशन में आपको किसी राइटर की एक डेफिनेशन ही देनी होती है। लेकिन अगर मीनिंग पूछा गया है तो आप मीनिंग और डेफिनेशन दोनों भी दे सकते हो या फिर डेफिनेशन भी लिख सकते हो। तो डेफिनेशन क्या है इसमें, अ, public enterprise means government ownership of a business undertaking. यहाँ पे एक नॉर्मल सी बात है कि पब्लिक में सबसे ज़्यादा किसकी चलती है, गवर्नमेंट की। तो गवर्नमेंट जब जो है वो ओनरशिप करती है वो होता है पब्लिक एंटरप्राइज, जो कि बिजनेस अंडरटेकिंग के अंडर होता है, जहाँ पे जो है गवर्नमेंट अपने पूरे रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो अप्लाई कर लेती है, वही होता है पब्लिक एंटरप्राइज। आगे है हमारे पास controlled and manage by government. जो पब्लिक एंटरप्राइजेस होते हैं वो होते हैं जिनको कंट्रोल करती है गवर्नमेंट, मैनेज करती है गवर्नमेंट। एग्जाम्पल लेते हैं हम इसमें, लाइक फर्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं हम इसमें L I C, life insurance corporate. तो ये सबसे बड़ा एग्जाम्पल है, जीवन के साथ भी जीवन के बाद भी। तो ये है एग्जाम्पल, अ, पब्लिक एंटरप्राइजेस का एल आई सी। सेकेंड है हमारे पास हिंदुस्तान मशीन टूल्स लिमिटेड, ये भी जो है वो पब्लिक एंटरप्राइजेस का एग्जाम्पल है। थर्ड वन है food corporation of India F C I, and last one है हमारे पास state trading corporation of India. ये जो भी, अ, कंपनीज हैं वो पब्लिक, अ, सॉरी गवर्नमेंट के अंडर जो है वो टेकिंग होती हैं, गवर्नमेंट अंडरटेकिंग होती है, जिनको जो है वो जिस पे गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो अप्लाई होते हैं। ये थे हमारे पब्लिक एंटरप्राइजेस के एग्जाम्पल। आई होप सो कि आपको समझ आ गया होगा। इसको हमें ज़्यादा ब्रीफली जो है वो डिस्कस करने की अब ज़रूरत नहीं है, आपको समझ आ गया होगा। देन अब, अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है workman, workman compensation act 1923। तो इसमें हमारे, ये है हमारा सेकेंड लास्ट टॉपिक। तो इसमें हमारे पास क्या आता है, in the act provision of compensation to workers and their dependents who are victim of any accident and lost their part of body or life.
फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अब हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, कोई भी कंपनी है उसमें बहुत सारे वर्कर्स है, बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हैं। अब जो भी एम्प्लॉयज़ हैं, मान लीजिए उसका कोई एक्सीडेंट हो जाता है, चाहे वो कंपनी की मशीन का यूज़ करने करने के थ्रू हो गया कि वो मशीन का यूज़ कर रहा है, देन उसके साथ कोई एक्सीडेंट हो गया, या फिर वो कोई सर्विस का काम करता है, डिलीवरी का काम करता है और उसी के बीच में उसके साथ जो है वो एक्सीडेंट हो गया, तो उसके लिए कुछ कंपनसेशन मिलता है, कंपनी की तरफ से भी मिलता है और गवर्नमेंट की तरफ से भी मिलता है। मान लीजिए अगर वो अपनी लाइफ भी गंवा देता है तो भी जो है वो कंपनी की तरफ से उसे कंपनसेशन मिलेगा, गवर्नमेंट की तरफ से उसे कंपनसेशन मिलेगा कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन के थ्रू। तो वो रूल्स एंड रेगुलेशन क्या है? वर्कमैन कंपनसेशन है, जिसको पहले वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट बोल बोला जाता था, अब उसको क्या बोला जाता है? Now act is known as employee compensation act 1923, अब जिसको अब बोला जाता है employees compensation act. Third point है हमारे पास compensation payable based on the wages of worker and nature of injury और डिसेबिलिटी। जैसे नॉर्मली लाइफ में भी हमने देखा होगा कि क्या होता है कि अगर जो है किसी के फादर जो है वो बड़ी पोस्ट पे है, चाहे वो बड़ी कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है या फिर वो गवर्नमेंट कंपनी है, किसी बड़ी पोस्ट पे वो जो काम करते हैं एंड uh, काम करते करते क्या हुआ कि उनकी कोई इंजरी होगी या uh, उनकी जो है वो जान चली गई, तो उसके अगर जो है उनका जो बच्चा है जो भी है, अगर उनका सन है या फिर डॉटर है, अगर वो छोटा है अभी 18 से कम है तो वो माइनर में आता है, तो उसको जॉब नहीं अभी नहीं दे सकते गवर्नमेंट। लेकिन जब वो अपनी माइनर एज कंप्लीट कर लेता है, 18 कंप्लीट कर लेता है या 18 अबव हो जाता है, तो इस केस में क्या होता है कि जो फादर की जॉब होती है वो जॉब दी जाती है उस बच्चे को, या ज़रूरी नहीं है कि उस बच्चे को ही दी जाए, पहले ये कंसर्न होता है कि उनकी वाइफ को दी जाए, लेकिन अगर वाइफ मना कर देते हैं कि उनको नहीं चाहिए, उनके बच्चे को देना आगे, तो उनके जो बच्चा होता है उसको जो है वो जॉब प्रोवाइड की जाती है। पहले ऐसा होता था कि जो पोस्ट पोस्ट फादर की है वही उनके जो है वो सन को दी जाएगी या डॉटर को दी जाएगी, बट अब ऐसा है कि जितनी उस, उस उनके सन की क्वालिफिकेशन होगी, जितनी उन्होंने स्टडी करी होगी, डिग्री होगी, डिप्लोमा होगा, उसी के बेस्ड पर उन्हें जॉब दी जाएगी। ऐसा नहीं है कि अगर उनका फादर जो है वो बहुत बड़ी पोजीशन पे है तो बच्चे को भी 18 के बाद वही पोजीशन दी जाएगी, ये ये नहीं है। अब ये रूल जो है वो अप्लाई नहीं होता है। अब अब ये रूल अप्लाई होता है कि जितनी जो है उस सन ने, डॉटर ने क्वालिफिकेशन की होगी, जितनी उसकी डिग्री होगी, उसी के बेस्ड पर है जो जॉब दी जाती है।
उनकी वाइफ को भी वो जॉब ऑफर करी जाती है अगर वो एजुकेटेड है, वेल एजुकेटेड है तो वो जॉब जो है वो कंटिन्यू भी कर सकते हैं, अगर नहीं तो न, कुछ टाइम बाद वो उनके सन को जो है वो जॉब दी जाती है। देन फोर्थ है हमारे पास E S I, employ state insurance corporation, responsible for providing medical benefit, cash benefit and other facilities.
जो भी हमारे पास एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन है, वो क्या प्रोवाइड करते हैं? वो मेडिकल बेनिफिट्स प्रोवाइड करते हैं, कैश बेनिफिट्स प्रोवाइड करते हैं एंड अदर बेनिफिट जो है वो प्रोवाइड करते हैं। अदर फैसिलिटीज़ में हमारे पास हाउस होल्ड फैसिलिटीज़ एटसेट्रा जो है वो आ सकते हैं।
तो इसके बाद हमारे पास एक क्वेश्चन और आता है इसमें जो कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज से रिलेटेड है, जो कि अगर आपको पता होगा तो हमने फर्स्ट यूनिट में डिफाइन करा था कि what is small scale industries. मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगी, आपको स्मॉल स्केल इंडस्ट्री जो है वो इजीली समझ आ जाएगा, आप ब्रीफली उसको समझ लोगे कि what is small scale industries. तो आते हैं अपने क्वेश्चन पे, various national and state level agencies which render assistance to small scale industries.
कौन कौन सी जो है वो एजेंसीज हैं, state level and national level agencies है जो कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज में जो है वो हेल्प करती हैं। टू टाइप्स की जो है वो एजेंसीज होती है। First one is national level agency and second one is state level agency. तो नेशनल लेवल एजेंसी में हमारे पास आता है national small industries corporation limited, N S I C. तो अब देखते हैं कि national small industries corporation limited जो है वो क्या है। Set up by central government in 1955। ये जो small industry, national small industries जो है ये कब जो है वो सेटअप हुई थी, इसका सेटअप कब हुआ था? इसका सेटअप हुआ था 1955 में।
सेकेंड पॉइंट है हमारे पास import plant and machinery for S S, for S S I. जो स्मॉल नेशनल लेवल एजेंसीज होता है उनका काम क्या होता है? उनका काम होता है कि जो प्लांट एंड मशीनरी होती है इन, इनका इंपोर्ट करना for S S S I, for S S I sorry, S S I mean small scale industries. Small scale industry, sorry national level agency में हमारे पास ये नेशनल लेवल एजेंसी जो है इसमें तीन एजेंसीज आती है। फर्स्ट हमने देख ली national small industry corporation limited, second one है हमारे पास small industry development organisation and third national agency है स्मॉल इंडस्ट्री सर्विस इंस्टीट्यूट। तो ये जो फर्स्ट है हमारा हमने देखा, तो उसमें हमारे पास एक थर्ड पॉइंट और है, वो है train the worker on operation of modern machineries.
वर्कर को ट्रेन करा जाता है, जो कि मॉडर्न मशीनरी होती है। ज़रूरी नहीं है कि जो कंपनी सॉरी किसी भी फर्म में, ऑर्गेनाइजेशन में जो भी बड़ी कंपनी है, अगर वो मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रही है या कोई भी प्रोडक्ट बनाते हैं तो उस उन प्रोडक्ट को बनाने के लिए कोई मशीन, मॉडर्न मशीन होती है जो कि सभी वर्कर को यूज़ करना नहीं आती। तो इसमें क्या होता है, वो ट्रेंड करे जाते हैं, स्मॉल इन स्केल इंडस्ट्रीज़ को के वर्कर जो है वो ट्रेंड करे जाते हैं कि किस मशीन मशीन को जो है वो कैसे यूज़ करा जाए, किस तरह से यूज़ करा जाए। सेकंड वन है हमारे पास national agency small industries industries development organisation S I D O. अब ये भी एक एमसीक्यू बनता है या फिर आपके पास जनरल नॉलेज में भी आ सकता है कि एस आई डी ओ का क्या क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन है, जब भी स्मॉल इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, जब भी आप जो है वो एंट्रेंस देते हो, अगर आपको लाइक अभी बी कॉम करने में या बी बी ए करने में, उनमें तो एंट्रेंस नहीं होता है, लेकिन अगर आप जब एम बी ए कर रहे हो, एम कॉम कर रहे हो, एम एस सी कर रहे हो, तो उसके लिए अगर आपको गवर्नमेंट के थ्रू वो डिग्री करनी है तो उसके लिए पहले क्या है, एक एंट्रेंस का सिस्टम अप्लाई होता है जहाँ पे कम फीस लगती है। तो उसमें क्या होता है कि एंट्रेंस में आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एमसीक्यू है क्योंकि ये, और एम कॉम में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है या एम बी ए में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एस आई डी ओ की फुल फॉर्म क्या होती है। तो आप वहाँ पे लिख सकते हो कि small industry industries development organisation, this is the definition या फिर full form of small industries development organisation S I D O. तो अब देखते हैं कि एस आई डी ओ में हमारे पास क्या-क्या आता है। Setup by setup for policy making, coordinating and monitoring. First of all इसका सेटअप करा जाता है पॉलिसी मेकिंग, पॉलिसीज बनाने के लिए। सेकंड है कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन के लिए कोई भी कंपनी है, चाहे वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है, लॉन्ग स्केल इंडस्ट्री है, चाहे वो स्मॉल बेस्ड पर है, चाहे वो किसी बड़े ऑब्जेक्टिव बेस्ड पर है, तो वहाँ पे कोऑर्डिनेशन होना बहुत ज़रूरी है एम्प्लॉयज़ का, वर्कर्स का, कि वो अगर एक, एक पर्सन जो है वो फर्स्ट चीज़ पे वर्क कर रहा है and then second person second चीज़ पे वर्क कर रहा है, तो उनका कोऑर्डिनेशन होना जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। देन नेक्स्ट है हमारे पास मॉनिटरिंग। मॉनिटरिंग भी इसमें आता है कि इसमें देखा जाता है कि कौन जो एम्प्लॉय जो है वह कैसा वर्क कर रहा है, कैसा नहीं वर्क कर रहा है, कहाँ पे हमें प्रॉफिट होने का जो है वो संभावना है, कहाँ पे प्रॉफिट होने की संभावना नहीं है। तो ये हमारे पास मॉनिटरिंग में आता है। देन थर्ड हमारे पास, सॉरी सेकंड पॉइंट यहाँ पे हमारे पास आता है प्रोवाइड टेक्निकल कंसल्टेंसी। प्रोवाइड जो भी स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में एम्प्लॉयज़ होते हैं, वर्कर्स होते हैं, उनको टेक्निकल जो है वो कंसल्टेंसी जो है प्रो प्रोवाइड की जाती है कि आप अगर कोई भी बिजनेस कर रहे हो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री वाले तो मैक्सिमम वो चीज़ें क्या करते हैं कि उनके पास कैपिटल उतनी ज़्यादा नहीं होती तो वो प्रेफर करते हैं कि मैक्सिमम चीज़ें वो हाथों से ही करें। टेक्निकल मतलब जो भी मशीन्स होती हैं टेक्निकली है, उनका इतना, उतना ज़्यादा वो यूज़ नहीं करते हैं। तो इसमें क्या होता है small scale industry development organisation small scale industry जो है उसमें एम्प्लॉयज़ के होते हैं, उनको टेक्निकल जो है वो सर्विस प्रोवाइड की जाती है। उन तभी इसमें ये लिखा गया है कि सेकंड एजेंसी जो है हमारी स्मॉल इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जहाँ पे स्मॉल जो इंडस्ट्रीज़ होती है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ होती है, उस इंडस्ट्री को डेवलप करा जाता है, उस ऑर्गेनाइजेशन को डेवलपमेंट करने में हेल्प की जाती है। लास्ट वन है हमारे पास थर्ड जो स्मॉल सेकंड नेशनल एजेंसी में हमारे पास पॉइंट है थर्ड वो है प्रिपेयरिंग रिपोर्ट एंड लिटरेचर्स यहाँ पे क्या करा जाता है कि जो भी हमारे बिजनेस की रिपोर्ट्स होती है वो प्रिपेयर करा जाता है लिटरेचर्स होते हैं वो प्रिपेयर करे जाते हैं। थर्ड वन नेशनल एजेंसी है हमारे पास स्मॉल इंडस्ट्रीज सर्विस इंस्टीट्यूट ये है हमारे पास last national agency and third last sorry third national agency. तो इसमें हमारे पास क्या होता है, help in selecting industries, location and layout. इसमें जो है स्मॉल स्केल इंडस्ट्री की हेल्प करी जाती है कि जो भी इंडस्ट्री है उसकी लोकेशन कहाँ पे होगी, उसका लेआउट कैसा होगा। अब हमें एक ऐसी लोकेशन भी ढूंढनी पड़ेगी अपने स्मॉल को स्टार्ट करने के लिए, अपने बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए, जहाँ पे हमारे पास कस्टमर ज़्यादा आए, हमारा प्रोडक्ट जो है वो ज़्यादा बिके। तो उसके लिए सबसे फर्स्ट चीज़ होती है कि हमारे पास ऐसी लोकेशन होनी चाहिए जहाँ पे जो है पर्सन ज़्यादा से ज़्यादा आना प्रेफर करें एंड उसका लेआउट भी जो है वो अच्छा होना चाहिए। सेकंड वन है हमारे पास प्रोवाइड ट्रेनिंग फैसिलिटीज़, जो हमने ऊपर भी पढ़ा कि यहाँ पे ट्रेनिंग जो है वो प्रोवाइड करा जाती है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ एम्प्लॉयज़ को कि कैसे जो है वो हमें बिजनेस करना चाहिए, कैसे हमें कौन सा काम जो है वो हैंडल करना चाहिए, तो उसके बारे में ट्रेनिंग दी जाती है। देन लास्ट वन है हमारे पास pre prepare design drawing for product. जो भी हमारा प्रोडक्ट है, अब डायरेक्टली हम कोई प्रोडक्ट तो नहीं बना लेते हैं, उसके लिए हमें एक डिज़ाइन बनाना पड़ता है उस प्रोडक्ट के लिए कि लाइक उसका कवरेज कैसी होगी, उसकी एडवर्टाइजमेंट कैसी होगी, अगर आप एडवर्टाइज देना चाहते हो अपने प्रोडक्ट की तो वो कैसे दोगे, वो कैसे डिज़ाइन होगी, आपके प्रोडक्ट का लेआउट कैसा होगा, आपका फर्स्ट पेज कैसा होगा, लास्ट पेज कैसा होगा, या आपका फ्रंट पेज कैसा होगा, आपका नेम कैसे डिज़ाइन होगा, डिस्क्रिप्शन कैसे डिज़ाइन होगी, तो वो सब आता है इसमें।
तो ये थी हमारी national level agency, three types of national level agency जो कि हमने ब्रीफली भी पढ़ ली। अब हमारे पास आती है second state level agency. Two type की, की एजेंसीज थी हमारे पास। फर्स्ट थी national level agency and second थी हमारे पास स्टेट लेवल एजेंसी। तो अब हम देखेंगे कि स्टेट लेवल एजेंसी जो है क्या है और इसमें क्या-क्या आता है। पहला हमारे पास आता है डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्री सेंटर DIC। इसमें क्या होता है, consist of one general manager. इसमें जो है डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्री सेंटर में जो है वन जनरल मैनेजर भी होता है। Consist of four functional manager, four functional managers भी होते हैं जो कि मॉनिटरिंग करते हैं, ये देखते हैं कि कंपनी कैसे चल रही है, प्रोडक्शन कैसे चल रही है, कंपनी कैसे, कैसे जो है वो ग्रो कर रही है, वो ये सब देखते हैं फंक्शनल मैनेजर। और इनका मेन काम ही होता है कंपनी को स्टार्ट करना। ये लोग मिलके जो है किसी भी कंपनी को स्टार्ट करवाते हैं स्टेट लेवल पे। थर्ड है हमारे पास कंडक्टिंग सर्वे। सर्वे कंडक्ट करना मतलब जो भी मार्केट में जाके डेटा लाना कि किस प्रोडक्ट की ज़्यादा ज़रूरत है, किस प्रोडक्ट की नहीं है, या फिर जो प्रोडक्ट आपने बनाया है उसमें क्या-क्या चेंजेस करने की ज़रूरत है, कितनी कंज्यूमर की रिक्वायरमेंट है, कस्टमर की रिक्वायरमेंट है, आपके प्रोडक्ट कितना उनको सेटिस्फाई कर रहा है, एटी परसेंट, नाइन्टी परसेंट, वो है, वो चीज़ें सारी सर्वे में आती है। फिर आपको पता चलता है कि आपको किस बेस्ड पर अपना प्रोडक्ट जो है वो लॉन्च करना है। सेकंड जो हमारे पास स्टेट लेवल एजेंसी है वो है state industries development corporation SIDC। तो इसमें हमारे पास फर्स्ट क्या आता है, setup for industrial, industrial development. जो भी हमें सेटअप करना होता है पहले वो होता है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए। वो हमें सेटअप करना होता है कि हम, हमें अपनी इंडस्ट्री में क्या-क्या डेवलपमेंट करनी है। सेकंड वन है हमारे पास provide finance to all small medium and large industries. जो भी स्मॉल और मीडियम लार्ज इंडस्ट्रीज होती है उन्हें स्टेट लेवल एजेंसी से फाइनेंस हेल्प जो है वो प्रोवाइड करवाई जाती है। चाहे वो स्मॉल इंडस्ट्री है, मीडियम इंडस्ट्री है या लार्ज इंडस्ट्री है, उन सबको जो है वो फाइनेंस प्रोवाइड जो है वो करवाया जाता है। लास्ट थर्ड और लास्ट वन है हमारे पास provide seed capital to young enterprises. जो यंग एंटरप्राइजेज होते हैं उनको सीड कैपिटल भी प्रोवाइड करवाया जाता है through state industries development corporation के द्वारा। एंड लास्ट जो हमारी स्टेट लेवल एजेंसी है वो है हमारे पास director of industry of the state. ये है हमारे पास last state, state level agencies जिसके, uh, जिसमें हमारे पास आता है first help to get licence and permission. First है हमारे पास जो कि हेल्प करता है गेट लाइसेंस एंड परमिशन लेने में। जो भी स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है या लार्ज, लार्ज स्केल इंडस्ट्री है उसको ये हेल्प करता है गेट लाइसेंस, लाइसेंस को लेने में और परमिशंस लेने में।
सेकंड वन है हमारे पास help S S I to develop, जो कि जो भी हमारे पास स्मॉल स्केल इंडस्ट्री होती है, चाहे वो कोई भी इंडस्ट्री है, किसी भी टाइप की स्मॉल स्केल इंडस्ट्री होती है, उसको डेवलप करने में जो है वो हेल्प करता है। कौन हेल्प करता है स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को डेवलप करने में? वो है हमारे पास director of industry of the state. जो स्टेट लेवल एजेंसी है वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को डेवलप करने में बहुत ही हेल्प करती है। थर्ड है हमारे पास provide incentive, benefit benefits and subsidies. ये जो है इंसेंटिव प्रोवाइड करता है एसएसआई को, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को बेनिफिट्स प्रोवाइड करवाता है, सबसाइड्स प्रोवाइड करवाता है। कौन प्रोवाइड करवाता है? जो कि हम, जो भी हमारे पास स्टेट लेवल एजेंसीज होती है। एंड लास्ट वन है हमारे पास help to register SSI. Small scale industry को रजिस्टर करने में हेल्प करता है director of industries of the state. State level agency जो है वो हेल्प करता है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को रजिस्टर करने में। तो ये थी हमारी कि नेशनल लेवल एजेंसीज हमारे पास क्या-क्या है, उनमें क्या-क्या होता है, और स्टेट लेवल एजेंसीज जो है वो क्या-क्या है और उनमें क्या-क्या होता है, और वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को कैसे हेल्प करती है, कैसे ग्रो करती है। तो ये था हमारा आज का topic, fifth unit of entrepreneurship development, entrepreneur and law, जो कि हमने डिस्कस कर लिया कि Entrepreneur क्या होता है हमारे पास, इसमें कौन-कौन से लॉ, लॉ होते हैं। तो अभी Entrepreneurship Development हमने पांच यूनिट कंप्लीट कर लिए। Then अब हमारी जो नेक्स्ट वीडियो आएगी, लास्ट वीडियो Entrepreneurship Development के बारे में, वो आएगी कि what is the most important question of entrepreneurship development, जो कि Entrepreneurship Development बुक है हमारे पास, उसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कौन-कौन से हैं जो कि आपको एग्जाम्स के बेस्ड से जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट लगते हैं, वो मैं आपको बताऊंगी। अगर आप उनके अकॉर्डिंग भी जो है वो अपनी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हो, तैयारी करते हो, तो मैं आपको 90% श्योरिटी देती हूँ कि 90% जो है वो आपको वही क्वेश्चन आएंगे एंड आप जो है वो अपने मार्क्स जो है वो अच्छे से अच्छे जो है वो अचीव कर पाओगे, ले सकते हो। तो अभी हमारी वीडियो जो है वो एंड हो चुकी है, हमने पांच चैप्टर जो है वो डिस्कस कर लिए। नेक्स्ट आपको कौन सी बुक डिस्कस करनी है या कौन सा चैप्टर डिस्कस करना है, कौन से बुक के आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करने हैं, वो आपको वो आप मेरे को कमेंट में जो है वो बता सकते हो, फिर मैं उसी के अकॉर्डिंग जो है वो वीडियो बनाऊंगी नेक्स्ट जो है। तो I hope so कि आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी एंड आप आगे भी मेरी वीडियो देखना जो पसंद करोगे। तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना and see you in the next video. Thank you.